Question No.37 तोस्तो Question No.37 ये Map-based Question रहता है और ये Map-based Question को 5 Mark दिये रहते हैं उसमें के 2 Mark History Based रहते हैं और उसमें के 3 Mark ये Geography Based रहते हैं लेकिन आज की वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि पूरी के पूरी 5 Mark आपके हाथ में हैं तो उसके लिए History का कौनसा इसा लेशन है और उसमें का कौनसा टॉपिक में करना पड़ेगा कौनसे टॉपिक के उपर ध्यान देना पड़ेगा ताकि 2 में 2 Mark मिले और Geography का कौनसा इसा टॉपिक है जो आप ध्यान देंगे तो पूरी 3 में के 3 Mark आपको पेपर को जाने से पहले ही मिलने वाले है दोस्तो तो दोस्तो जान लिजिए वो कौनसे टॉपिक है तो History का Nationalism in India ये जो लेशन है उस लेशन में का जैसे की Congress की जो सेशन है पहला सेशन 1920 में कलकत्ता में जो हुआ था दूसरा सेशन 1920 में नाकपुर में जो हुआ था और तीसरा सेशन 1927 में मदरास में हुआ था इसके उपर हमें ध्यान देना है उसके बाद सत्याग्रह मोमेंट जैसे की पहली सत्याग्रह जो खेडा में हुआ था उसके बाद चमपारने में जो हुआ उसके बाद अहमेदाबाद में जो हुआ, उसके बाद जालियन वाला बाग हस्याकान, वो कहा पे हुआ, उसके बाद दांडी मार्च, यह कहा पे हुआ, यही topic मैं आप बेस क्वेच्चन के अंदर आपको पूचे जाएंगे, उसके बाद कोई भी भी दूसरा topic आपको पूच पूचा नहीं जाएगा, उसके बाद जोग्रफी का रिसोर्च और डेवलपमेंट, यह लेशन के अंदर के वाटर रिसोर्चे अग्रिकल्चर, मिनरल्स और एनरजी रिसोर्चे यही topic खाली 3 मार्च के लिए पूचे जाएंगे, तो दोस्तों यही पूरे 5 मार्च आपके ह हात में हैं, तो इसको अच्छे तरसे कर लो और पूरे के पूरे 5 मार्च लेके जाएंगे